नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं अंकित मिश्र एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल EXAM तक पर। दोस्तों, उत्तर प्रदेश FOREST GUARD के लिए जीके जीएस की मोस्ट इंपॉर्टेंट दसवीं क्लास लेकर एक बार फिर से आप सबके समक्ष उपस्थित हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि चार अप्रैल को आपका EXAM होने वाला है और उसमें किसी भी प्रकार की कोई कमी ना रहे, इसके लिए हम लगातार प्रयास कर रहे हैं और आपके बीच में कतई जहर सीरीज को यहाँ पर ज्वाइन किए हुए हैं। और दोस्तों, प्रत्येक सुबह दस बजे इसकी क्लास आती है, तो कोई भी छात्र इस क्लास को मिस नहीं करेगा जब तक कि आपका पेपर कंप्लीट नहीं हो जाता है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन आपको इसी सीरीज में से आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे कि आज का हमारा पहला और पूरी सीरीज का इक्यानवेवां क्वेश्चन है कि Hindi भाषा की लिपि कौन सी है। लिपि आपसे पूछ रहा है तो सही उत्तर हो जाएगा देवनागरी लिपि। वैसे ही दोस्तों बात करते हैं जो पंजाबी भाषा है, पंजाबी भाषा इसकी लिपि कौन सी है, तो इसकी लिपि आपके गुरुमुखी लिपि है, गुरुमुखी लिपि है। बहुत परीक्षा में पूछा जाता है, इसलिए याद रखेंगे। आगे की तरफ बढ़ते हैं आज के अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। तो दूसरा क्वेश्चन है कि इंसुलिन का प्रयोग, जो इंसुलिन है आप जानते हैं इंसुलिन हार्मोन, इसका प्रयोग किस बीमारी के इलाज में किया जाता है, के लिए दो बार प्रयोग कर लिख दिया है, तो किस बीमारी के लिए किया जाता है, समझ रहे हैं। तो इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के लिए किया जाता है, प्रयोग नहीं होना चाहिए यहाँ पर, सुन लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए कि इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के लिए किया जाता है, किस बीमारी के लिए यहाँ पर किया जाता है, तो मधुमेह के इलाज में, जो मधुमेह रोग होता है आप जानते हैं, उसके इलाज में इंसुलिन का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक वर्षा, सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है, ठीक है, कहाँ होती है सर्वाधिक वर्षा, तो आपके मासिनराम, आपके मेघालय में, मेघालय में स्थान है मासिनराम, वहाँ पर सर्वाधिक वर्षा होती है भारत में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत का, भारत की पहली महिला शासिका, शासिका यहाँ पर थोड़ा गलत लिखा हुआ है, शासिका से लिखा जाता है, तो भारत की पहली महिला शासिका कौन थी, तो रजिया सुल्तान बेगम या फिर रजिया बेगम, जो भी आप कहें, वो भारत की पहली महिला शासिका थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली महिला की आई तो जान लीजिए पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी, तो भारत की पहली महिला राष्ट्रपति थी कौन, आपके प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, प्रतिभा पाटिल, प्रतिभा पाटिल, पूरा नाम था प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, ठीक है, प्रतिभा पाटिल। भारत की प्रथम महिला प्राइम मिनिस्टर कौन थी, तो आपके इंदिरा गांधी थी, इंदिरा गांधी थी, समझ रहे हैं। अगर पूछ ले कि भारत की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी, तो भारत की प्रथम महिला राज्यपाल थी आपके सरोजिनी नायडू, या सर नायडू लिख देना, समझ लीजिएगा, सरोजिनी नायडू, समझ रहे हैं। इसके अलावा अगर पूछ ले, क्या पूछ ले, इसके अलावा आपसे प्रथम महिला में क्या पूछ सकता है बताइए, जो आपको बता दूं। अगर क्वेश्चन पूछ ले कि प्रथम महिला आपके लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष, तो प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष आपकी मीरा कुमार थी। कौन थी आपके, मीरा कुमार थी। हाँ, अगर क्वेश्चन पूछ ले कि प्रथम महिला सांसद कौन थी, जो सांसद आप पढ़ते हैं ना, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, तो प्रथम महिला सांसद कौन थी, तो राधाबाई सुब्बारायन, राधाबाई सुब्बारायन।
ठीक है, तो चलिए मैंने आपको आज पांच बता दिए। प्रथम महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, प्रथम महिला पीएम इंदिरा गांधी, प्रथम महिला राज्यपाल आपके सरोजिनी नायडू, प्रथम महिला लोकसभा आपके अध्यक्ष मीरा कुमार और प्रथम महिला सांसद कौन, तो आपके राधाबाई सुब्बारायन। तो इस प्रकार से इन चीज़ों को याद रखिए। और प्रथम महिला शासिका कौन थी, तो रजिया बेगम हो जाती हैं। अगला क्वेश्चन हो जाता है कि टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? टेलीविज़न जो आपका टेलीविज़न जानते हैं, इसका आविष्कार किसने किया था? ठीक है, तो आपके जॉन लोगी बेयर्ड ने, जॉन लोगी बेयर्ड ने टेलीविज़न जो आप देखते हैं उसका आविष्कार जॉन लोग, लोगी बेयर्ड ने किया था। अगला क्वेश्चन हो जाता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ और कब हुआ था? जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था ये अमृतसर में हुआ था। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। कुछ लोग आपके बैठकर जलियांवाला बाग में आप क्या करते हैं, सम्मेलन कर रहे थे, आपस में बात कर रहे थे। वहाँ पर जनरल डायर ने उनके ऊपर अंधाधुंध गोलियां चला दी थी, अंधाधुंध गोलियां चला दी थी। फिर जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में महात्मा गांधी ने अपनी एक उपाधि उनको दी थी अंग्रेजों ने, केसर ए हिंद की। तो केसर ए हिंद की उपाधि वापस लौटाई और आपके रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि। तो ये जो गांधी जी थे उन्होंने केसर ए हिंद की उपाधि लौटा दी और जो सर की उपाधि थी ये आपके रविंद्रनाथ टैगोर ने, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने उन्हें क्या कर दी, वापस कर दी। इसके अलावा गांधी जी ने क्या किया, पूरे देश भर में असहयोग आंदोलन भी चलाया, असहयोग आंदोलन चलाया। यहाँ पर बहिष्कार की बात की गई, बाइकाट की बात की गई कि आप हम, हम अंग्रेजों की किसी भी वस्तु को नहीं लेंगे और हम पूरे तरीके से बहिष्कार करेंगे, असहयोग आंदोलन चलाया। लेकिन दोस्तों बाद में उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को एक घटना हो गई जिसे कहते हैं चौरी चौरा कांड। जिसे क्या कहते हैं, जिसे कहते हैं चौरी चौरा कांड। चौरी चौरा कांड के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन क्या कर लिया, वापस ले लिया। और इसके बाद आपके गांधी जी को क्या करना पड़ा, जेल भी जाना पड़ता है ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को। तो कई सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी, इसलिए इस बात को नोट करके चलेंगे। क्वेश्चन पूछ ले कि असहयोग आंदोलन कब हुआ, तो कहेंगे कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद हुआ। अगर क्वेश्चन पूछ ले कि चौरी चौरा कांड कब हुआ, तो उन्नीस सौ बाईस में हुआ। अगर क्वेश्चन पूछ ले कि असहयोग आंदोलन गांधी जी ने वापस क्यों लिया, तो चौरी चौरा कांड के कारण, और इसके कारण आपके गांधी जी को जेल भी जाना पड़ा। कहाँ पर हुआ, तो अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ, तो उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन आज का हमारा सातवां क्वेश्चन है कि सर्वाधिक चमकीला एवं गर्म ग्रह कौन सा है। तो सर्वाधिक चमकीला और सर्वाधिक गर्म ग्रह आपके शुक्र ग्रह हो जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए याद रखेंगे। शुक्र ग्रह की यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं, सर्वाधिक चमकीला गर्म ग्रह है। इसे पृथ्वी की की भगनी की भगनी भगिनी मतलब पृथ्वी की बहन भी किसे कहा जाता है, शुक्र ग्रह को ही कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट, इसलिए याद रखेंगे। अच्छा क्वेश्चन पूछ ले कि सबसे हल्का ग्रह कौन सा है, सबसे हल्का, अगर या फिर पूछ ले कि सबसे हल्का या फिर सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, तो कहेंगे कि बुध है, जो सूर्य के सर्वाधिक निकट स्थित है। और सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा अगर क्वेश्चन पूछ ले, पूछता है कई बार कि सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है, तो सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह दोस्तों आपके शनि है। शनि के पास कुल 82 उपग्रह हैं जो सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह हो जाता है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें आपके सौरमंडल के बारे में भी कई सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, इसलिए मैंने आपको बता दिया है। आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर तो क्वेश्चन पूछ रहा कि आपके सर्वाधिक गर्म ग्रह पूछ रहा था, अगर सर्वाधिक ठंडा ग्रह पूछ लेता तो, तो सर्वाधिक ठंडा ग्रह हो जाता है यहाँ पर दोस्तों वरुण। वरुण सर्वाधिक ठंडा ग्रह हो जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इंग्लिश में इसे कहते हैं नेपच्यून। और वरुण ग्रह की खोज किसने की थी, तो जॉन गॉले नामक वैज्ञानिक ने, जॉन गॉले, जॉन गॉले नामक वैज्ञानिक ने आपके वरुण ग्रह की की थी, आपकी खोज की थी, अभी खोज की थी। आगे की तरफ बढ़ते हैं आज के अपने आठवें क्वेश्चन की तरफ कि भारत पाकिस्तान के बीच की सीमा कौन सी है। भारत पाकिस्तान के बीच की सीमा आपकी रेड क्लिफ रेखा है, रेड क्लिफ रेखा है। अच्छा, भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा है? भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा है? तो भारत और चीन के बीच में मैक मोहन रेखा है, मैक मोहन रेखा हो जाती है, मैक मोहन रेखा हो जाती है। और रेड क्लिफ रेखा है भारत और पाकिस्तान के बीच में। और भारत और अफगान के बीच में कौन सी रेखा है? भारत और जो अफगानिस्तान है, भारत और अफगान के बीच में कौन सी रेखा है? तो भारत और अफगान के बीच में डूरंड रेखा है, डूरंड रेखा है। सही, इसको लिख लीजिए, डूरंड रेखा हो जाता है। तो ये तीनों रेखा आपको पता होना चाहिए कि भारत चीन के बीच में मैकमोहन रेखा, भारत अफगान के बीच में डूरंड रेखा, भारत पाकिस्तान के बीच में रेडक्लिफ रेखा हो जाती है। आगे की तरफ बढ़ते हैं कि मछली, मछली अपना सांस किसकी सफलता से लेती है? जो मछली है दोस्तों अपन, अपना सांस किसकी सहायता से लेती है? तो गलफड़ों की सहायता से, गलफड़ों की जो उसके गिल्स होते हैं उसकी सहायता से यह सांस लेती है। ठीक है, और भारत की प्रथम महिला राज्यपाल, जो भी पीछे मैंने आपको कई सारे बताए, उसमें कि सरोजिनी नायडू के बारे में मैंने बताया था, मुझे क्या पता था कि आगे वही क्वेश्चन आने वाला है कि भारत की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी, तो सरोजिनी नायडू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अच्छा, अगर क्वेश्चन पूछ ले कि भारत की प्रथम महिला आपके कांग्रेस अध्यक्ष, कांग्रेस अध्यक्ष, प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष कौन थी, तो प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष सही उत्तर क्या हो जाएगा आपके doctor Annie Besant, doctor Annie Besant. ये क्यों बताया जानते हैं, ये क्यों बताया जानते हैं? क्योंकि ये आपके सरोजिनी नायडू से संबंधित है, क्योंकि ये आपके आईएनसी की, इंडियन नेशनल कांग्रेस की, आईएनसी की प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष कौन, प्रथम महिला आपके अध्यक्ष कौन थी, तो कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष डॉक्टर एनी बेसेंट हो जाती हैं, लेकिन ये आयरलैंड से थी। अगर क्वेश्चन पूछ ले कि कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी, कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला आपकी अध्यक्ष कौन थी, तो सरोजिनी नायडू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोनों क्वेश्चन में अंतर समझिएगा, प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष कौन थी, डॉक्टर एनी बेसेंट, और प्रथम महिला भारतीय अध्यक्ष कौन थी, तो सरोजिनी नायडू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि एनी बेसेंट आपकी आयरलैंड से थी। ठीक है, आयरलैंड से थी। तो इस प्रकार से आज के हमारे पूरे सौ क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं, पूरे हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं।
दोस्तों अगर आपने इससे के पहले के पहले, दूसरे, तीसरे, चौथी, पाँचवीं, छठी, सातवीं, आठवीं और नौवीं क्लास को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा रहेगा इस वीडियो की प्लेलिस्ट, तो उसको आप क्लिक करेंगे तो आपको वीडियो खुल जाएंगे। आप जाकर पहले पूरे दस वीडियो देख लीजिए, क्योंकि जो इससे पहले हमने नाइन्टी क्वेश्चन किए हैं वो क्वेश्चन भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फॉरेस्ट गार्ड की संपूर्ण तैयारी जीके जी इसकी यहाँ पर कराई जाती रहेगी और ये महत्वपूर्ण प्रश्न जो कतई जहर सीरीज लगातार आपकी चलती रहेगी। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपना एक प्यारा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में अवश्य कर दीजिएगा और अपने मित्रों को भी बताइएगा। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। मैं हूं अंकित मिश्र और आप देख रहे हैं EXAM tak। धन्यवाद।